प्रदूशड परियवर्णी प्रदूशड वायू जल तदा भूमी प्रदूशड के रूप में हो सकता है अफस्स जब पदार्थ या कूड़ा जो घरो या उध्दोगों से आते हैं वे वायू जल तदा भूमी प्रदूशड के बढ़ेश रोत हैं वेग्यानिक इस तत्त को भली भाती जानते हैं कि किसी भी प्रकार का प्रदूशर सारिक स्वास के लिए खतरना को सकता है। अब इते कुछ सोध अधिनों ने प्रदूशरों के अथवा और प्रतक्ष मनोवेग्यानिक प्रभाव को प्रदर्शित किया है। यह समझना चाहिए कि समायनता किसी भी प्रकार का प्रदूशर तंत्र का तंत्र को प्रभावित कर सकता है। करते हैं जहां कुड़ा फैला रहता है या निरंतर दुर्गंद व्याक्तों। इसी प्रकार से वायू में धूल के कड़ों या अनिनम्मित कड़ों के कारण दम घुटने का अभास्वास्त लेने में कटना ही हो सकती है। जिसमें वास्तों में शचन तंत्र समवंदी विकार भी उत्पन हो सकते हैं। वे व्यक्ति जो इस प्रकार के अस्वस्तता का अन्भो करते हैं अपने कारे पर पुरा ध्यान नहीं दे पाते। प्रसंद भाव दर्शा में नहीं रह पाते। जिसमें अन्भो करने की बात स्विकार की। प्रफाव छोड़ गई। अनेक ऐसे व्यक्ति जुन्होंने विश्याली गैस, मिथाल, आसो, साइनेट, M.I.C. तथा अन्य द्रव सोंगे थे। उनमें समिती अफधान तथा जागरुपता संबंदी गड़बडिया पाए गए। घर्ततव दबतर के परावलड, भीतरी परावल्ड में भी हानीकारक, परदूश्वाई हो सकता है। उदारण के लिए तंबाकू पीने के दुवें से होने वाले प्रदूशड यानि सिगरेट सिगार या बीडी पीने से होने वाले प्रदूशड के गारण भी मनवेगनिक प्रभाव हो सकते हैं ऐसे प्रभाव सिग्रेट पीने वाले व्यक्ति के लिए अधिक होते हैं था भी इस तंबागों को धुए में स्वास नेता है निश्क्री दूमरपान वह भी निश्यदात्मयक प्रभाव को बगतता है। एक शोत करदा ने पाया कि तंबागों का धुए स्वास के लिए भीतर खेशना व्यक्ति में अक्रामक्ता के सरकों बढ़ा सकता है। पदूशीत भूमी पर उगाई जाती है। विशाक्ता का दूसरा अशोत घरो या उदोगों से निकलने वाले अफसिस्ट पदार्त या खुडा करकट हैं जो जाविक रूप से सरणशील नहीं होते। इस प्रकार के अफसिस्ट पदार्तों के समान उदाराट प्लास्टिक टीन दाटु से बने पात रहें। इस प्रकार के अवसिस्ट पदार्टों को नश्ट करने या जलाने के लिए विस्ट तक्नीकों का उप्योग करना चाहिए तो दूए को जन साथार के सशन क्रिया में आने वाली वाई में नहीं चोड़ना चाहिए समाता ऐसे पर्यापत प्रमाने जो या प्रदेशित करते हैं कि वायू जल्द अधा मिर्दा में विशेले रसायनों के खानिकारेक प्रभाना के वर्द समान इवन वेगैनिक प्रकारियों पर पढ़ते हैं बल्कि उनके कारण गंभी मान से वेकार भी उतपन हो सकते हैं अधा इसमें बिल्कुल संशय नहीं है कि प्रतेक रूप से प्रदुश्यर को नियादित करनी क्या हो शकता है भीड हम में से अधिकांश भीड से पर्चित हैं जो कि वेक्तियों के बड़े और अप्शारी को स्वमू होते हैं और जो अस्थाई रूप से किसी विसिस्ट लक्षिया होते से के बिना ही एक साथ एकत्रित होते हैं जारण के लिए जब कोई प्रस्थिद व्यक्ति आचानक सड़क पर दिखाई देता है तो लोग उस स्थिती में वहाँ उपस्तित होते हैं प्राया केवल उस व्यक्ति को देखने के लिए इकत्रित होते हैं कि किन्तु भीड क्रावडिंग का भिन आर्थ होता है इसका संदर्व याए कि सुस्ता की भावना से होता है जिसका कारण या है कि हमारे आस पास बहुत अधिक व्यक्ति या वस्तू होते हैं हमें बहुत एक बंदिन की अन्भूती होती है इस तक अभी-कभी व्यक्ति सुतंता में न्यून्था का अन्भू होता है एक विसस्ष रिशेतर अधिक में बड़ी संख्या में व्यक्ति की उपसिदी के प्रती व्यक्ति की प्रतिकर्या ही भीड कहलाती है जब यह सांखे एक निश्यत इस तरह से अधिक उजाती तब इसके कारण वह व्यक्ति जो सिस्तिति इंफस गया था दबाव का अन्भो करता है इस अर्थ में भीड एक परेवर्णी दबाव का अन्भो है भीड के अन्भो के निम्लिकित लक्षर हो सकते हैं उसुस्ता की भावना व्यक्तिक स्WOTANTH में निवन्ता या कवी व्यक्ति का अपने आसपास के परवेश के संबत में निश्यतात्मक दिश्चिकोर तथा समाजिक अंत्रिया पर नियंधर्ण के अभाव की भावना हमारे देश में अनेक मनोवग्यानिक परिणामों का विवस्तित अध्यान कई भारती नगरों जैसे इलाहबाद, एहमदाबाद, पूरे, वाराणसी, तथा जैपूर, राजस्तान के कुछ ग्रामिट शेद्रों में किया भीड के उपर इनमें से कुछ जोद अन्वेशन मनोवग्यानिक प्रिवक्षाला में किये गए, कि इन से अधिक अधियान समाने जीवन में सामने आने वाली परिस्तियां जैसे घर, दफ्तर, या तयात, और टोरिक्षा जैसे समाजिक परिवहान दुनों, सिनमा घरों इताद ग्यात तब भे है कि भीड के अनभूती केवल बड़ी संख्या में जन संब्धा है, मात्र से अत्वा केवल स्थान भाव से नहीं होती, या घरनत विदेंसिटी से संब्ध है, अर्थाथ किसी उपलब्द स्थान में व्यक्तियों के संख्या उधारण के लिए दी, किसी रे प्रशन उठा सकता है कि क्या भीड अनभू सदेव अधिक घनत वाली स्थितियों में ही होता है, तथा क्या कभी सभी व्यक्ति उसके निशन धात्मक, प्रभाव, समान, सीमा तक ही अनभू करते हैं, यदि आपने दोनों प्रशन को उतार नहीं दिया है, तो आप सही है, ज यदि बहुत कम व्यक्ति हो, दूसरी ओर, यदि एक छोड़े कक्ष का बहुत सारे व्यक्ति साज़ा कर रहे हैं, तो सबको ही परशानी का उनभू होता है, भीड के दबावपूर प्रभाव, तभी पूर्थ समझे जा सकते हैं, जब हम उसके परणामों का उलोकन करें, भी अधिक घनतों के परणाम सरुप, अब समाने व्यक्ति अक्रामक ता उत्पन हो सकते हैं, अनेक वश्यों पूल्व, चुओ पर किया गया है, सोद में यहां परलिक्षित हुआ कि प्राणियों को बाड़े में रखा गया, प्राणा में यहां कम संख्या में दे, इस बंद इ में उनकी जनसंख्या फिर कम हो गई, मनुश्यों में भी जनसंख्या विद्धी के साथ कभी कभी हिंसात्मक अपराधों में विद्धी पाई गई, भीड के फलसरूप, उन कठीन कारियों को जिनमें संगेनात्मक प्रक्रिया नहीं थे, निश्पादन निमनस्तर का हो जात प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, ये निश्पादमक प्रभाव उन भ्यक्तियों में अल्प्रमात्रा में परलक्षित होते हैं, जो भीड़ वाले परवेश के आदि होते हैं, वे बच्चा जो अतिदिक भीड़ वाले घरों में बड़े होते हैं, वे निश्पादन प्र अधिक द्वन्दकान फो करते हैं तो उन्हें अपने परिवार में भी कम सायता पराप्त होती है समाजिक अंतिक्रिया के प्रकृति भी या निर्बर करती है कि व्यक्ति भीड के प्रतिक किस सिमा तक प्रतिक्रिया करेगा हो बल्कि इसके प्रतिक्रियाएं हो सकती हैं, इसके साथ ही भीड भी समाजिक अंतिक्रिया की प्रकृति को प्रफावित कती हैं, व्यक्ति भीड के प्रति जो निशेधात्मक प्रफाव प्रदाशित का तो इसकी मात्रा में व्यक्तिकत भिनताएं होती हैं, तता उनकी प्रतिक अधिक घनत होया भीड वाले परियावराट के साथ मान से एक रूप से सही हो जन करने की योगता को संदर्विक करती है जिससे घर के बीतर भीड एक छोटे कबने में बड़ी संख्या में लोग जो लोग एक परियावराट के आधी होते हैं इसमें अनेक व्यक्ति अनेक चारो और रहते ही हैं उधारण के व्यक्ति जो एक बड़े परिवार में पलकर बड़े हो रहे हो तो था परिवार एक छोटे मकान में रहता वे उन लोगों की अपेक्षा जिने अपने आस पास किवल कुछ ही व्यक्तियों के रहनी के आदत होती है भीड शहिशूर्दा अधिक संख्या वाले देशों के वासियों की अपेक्षा अधिक होगी प्रतिसपर्दा शहिशूर्दा वा योगता है जिसके द्वारा कोई व्यक्ति उस इस्तिति को भी सह लेता है जिसमें उसे मूह संसादनों निया तकी बहुत एक स्थान के लिए भी अनेक व्यक्तियों के होगी सांस्कृति विषयस्ताह या निधारबर कर सकती है कि एक वेक्ति पर्यारण आत्मिनिस्ट्र व्यक्ति-पर्ण रूप में कि सेमा तक ρूप या कम बीड्वाला नेनित होगा वैं प्रतिदी नेश्यथात्मख प्रतिग्रियों किरपकृति Paradise को भी प्रभाईत करसक दूसी और वे संस्कृतिया जो व्यक्ति को समू में या समाविस्ट से अधिक महतों देती हैं उनमें व्यक्ति में परवेश अनेक व्यक्तियों के उपसिति उसके लिए सुब्जाजनक होती है फंदुसमा को रूप से चाहे संस्कृति समू को व्यक्ति से अधिक महतों दिया हो जाता हो इसकी ठीक विप्रीत या इस परस्टे की संस्कृतियों में भीड को दवाव पूर नहीं अन्भो किया जाता है व्यक्ति का तिस्तान पॉस्नल स्पेस या वह सुव्दजनक भौतिक इस्तान जिसे व्यक्ति अपने आज पास बनाए रखता है अधिक घनत वाले पर होता है भीड में व्यक्ति का तिस्तान पॉस्नलर्म हो सकता है हम में अनेक ऐसे उदारण प्राप्ते हैं जिन में लोग भौतिक प्रियवराट के प्रति व्यक्तिक आ निन व्यक्ति का खटिännत के शंदर अंद में प्रतिक्रिया करते हैं समाजे की सुटियों में मने शेजिन व्यक्तियों के साथ अंतेक्रिया कर रहा हो था है। आध विशेस भौत तिक शारेरिक दूरी बनाये रखता रहा है। इससे अंतर व्यक्तिख बहुत तिक दूरी इंटरपोर्शनल फिस्कल डिस्स करते है। एक अधिक व्यापक व्यक्तिका तिस्थान के सम्प्रते का भाग है। बना कर रखते हैं जब आप किसी चार गहने जा बना कर रहे हैं घणिष्व द्रेभ तर्या सिंबन्दी के साथ अंतक रहा हैं द्वेक्तिति आकेले में बात करते हो या जो आपका बहुत अंतरंग नहीं आ, समाज़ेक दूरी चार, इंसे दसirs को फूर है, जो अंतरंग से अंतरंग न कर दूरी है, से 10 चुन तर्यक दूरी पु hd जब बड़ी ही संक्या में लोग उपस्तितों कर बना कर रखते हैं, उदारण के लिए किसी साजनिक वक्ता शोदाओं को या कक्षा मेधापा की दूरी, यहां ध्यान देने की योग्या की दूरी है, स्वेक्षा से बना कर रखे जाती है, अंतिक्रिया लिप्त व्यक्तियों क की सुवधा में ध्यान रखकर बनाई जाती है, तदा अभी जब इससान की कमी होते हैं, तो व्यक्ति परस पर अप एक शक्री छोटी बहुत तिक दूरीयों को बलात ही बादेकर अपनाते हैं, उदारण के लिए रेल के टिपे, ऐसे जक्ड़े हुए हैं, सानों में व्यक् बहुतिक परियावरन के अंश के रूप में उपलफ दिसान के प्रतीविवार, तदा जब आवगमन की सुतंता व्यक्तिक, सोतंता का बूद व्यक्तिक दिसान की आउसक्ता सामान गुरूप से वनीर निरिपाती, तब व्यक्तिक को दबाओ का अप होता है, वह निशचे ज प्रधेशा में रहता है या प्रधेशत करता है, जितनी सीखरता सम्भू हो उसे उस इससी से बहार निकलने का प्रयास करता है।